हेलो दोस्तों, welcome to the TipTop Classes. दोस्तों मैं विनय सिंह एक बार फिर से अपने चैनल tiptop classes में दोस्तों स्वागत करता हूं। दोस्तों बहुत दिन बाद अपने चैनल पे आज वापसी हो रही है, तो उम्मीद है आपसे ज़्यादा प्यार मिले और ज़्यादा से ज़्यादा आपका सपोर्ट मिले, इसका जो मैं आपसे विनम्र निवेदन करूंगा। ठीक है दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं आपके आपको कि अपने चैनल पे हम एक ncert का जो है पैकेज समझ लीजिए जो फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। ठीक है, ncert बेस्ड हम सारी वीडियो आपको देने वाले हैं। जो ncert का सिलेबस है छः सात आठ से जो आपका हर एक एग्ज़ाम में पूछा जाता है, क्योंकि अगर आप ncert बेस्ड सारी चीज़ें पढ़ लोगे तो आगे के एग्ज़ाम आपके लिए बहुत आसान हो जाएंगे। तो दोस्तों अभी हम Class-6 की हिस्ट्री स्टार्ट कर रहे हैं अपने चैनल पे। ठीक है, hmare atit-1 जो आपका सब्जेक्ट है वो हम आ, सारी इस पे आपको वीडियो देंगे उसकी। ठीक है, तो ncert स्टार्ट हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा आप सपोर्ट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को आगे शेयर करिए। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं, आपके फर्स्ट टॉपिक है क्या कब और कहाँ कैसे। ठीक है, क्या कब और कहाँ कैसे स्टार्ट होने जा रहा है आपका सामाजिक विषय में हिस्ट्री पोर्शन में। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है कि जो जैसे बात करते हैं कैसे पता लगाएंगे जो भी चीज़ें हैं। ठीक है, तो हम नॉर्मली एक बात कर लेते हैं, जैसे कि आ, होता ये है, मान लीजिए कि कल को कोई घटना घटित होती है या चार दिन बाद कोई घटना घटित होती है, तो उसको हम रेडियो पे सुन लेते हैं या न्यूज़पेपर या टेलीविज़न पे पढ़ लेते हैं, न्यूज़पेपर पे देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं या टेलीविज़न पे देख लेते हैं उस चीज़ को। लेकिन अब मान लीजिए कि बहुत ही साल पहले की बात हो, ठीक है, तो जैसे पिछले साल क्या हुआ था इस बारे में हम बात कर लेते हैं, तो कोई व्यक्ति जो जिसकी स्मृति में या जिसको ज्ञान में जिसको कोई जानकारी होगी वो आपको बता सकता है। लेकिन अगर बहुत साल पहले कोई बात कोई घटना घटित हुई होगी तब क्या रहा होगा, ये सारी चीज़ों को हम पढ़ने जानने और समझने के लिए जो है हम इतिहास सब्जेक्ट में अपने जो भाग है, जैसे कि आप जानते हैं, तो इतिहास सब्जेक्ट में इसका इसकी चर्चा करी की जा रही है। अब जैसे आगे है अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं, मतलब अतीत के बारे में जैसे कि सिक्स क्लास में ncert में आपका है अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं। तो अतीत के बारे में कुछ जानना, बहुत कुछ जाना जा सकता है। ठीक है, जैसे लोग क्या खाते थे, ठीक है, रहते कहाँ थे, ठीक है, एटलीस्ट आप सभी जानते हो। जैसे अभी मैंने आपसे पूछ लिया कि पहले के लोग कहाँ रहते थे, आप फटाक से बता दो कि पहले के लोग गुफाओं में रहते थे या फिर जो है जंगल आदमी रहते थे। लेकिन इसको मुझे पता कैसे चला, मतलब बहुत से आलेख और जो भी चीज़ें हैं, कोई आया होगा जिसने बताया, चर्चा करी और उन सब चीज़ों को क्या किया, किसी आलेख में जो है, किसी चीज़ में आलेखों में उसको जो है क्या कर दिया, लिख लिख दिया। ठीक है, तो हम लोग क्या हुआ, जो भी चीज़ें हैं उसके बारे में पढ़े, पढ़ा सुना, तो हम लोग भी जाने कि जो है ऐसा ऐसा पहले होता था। तो जैसे कि हम क्या-क्या जान सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आपको हमने बताया था कि घरों में रहते थे, किस तरह के घरों में रहते थे, ठीक है, पशुपालकों के बारे में, कृषकों के बारे में, ठीक है, शिल्पकारों के बारे में, कलाकारों, संगीतकारों और वैज्ञानिक जीवन के बारे में, मतलब हम सारी चीज़ों के बारे में, अतीत के बारे में क्या कर सकते हैं, जानकारी हम हासिल कर सकते हैं, ठीक है। कौन सी कहानियाँ सुना करते थे उस टाइम, कौन सा नाटक देखा करते थे या फिर कौन से गीत गाया करते थे, ये सब हम अतीत के बारे में जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे है, कई लाख वर्ष पहले लोग इस नदी के तट पर रह रहे हैं। यहाँ रहने वाले आरंभिक लोगों में से कुछ कुशल जो है संग्राहक थे। आसपास के जंगलों का विशाल संपदा से परिचित था। अपने भोजन के लिए वे जड़ों, फलों तथा जंगल के अन्य उत्पादों का यहीं से संग्रह किया करते थे, ठीक है। वे जानवरों का आखेट मतलब शिकार भी करते थे। आगे हम देख सकते हैं आगे क्या है। इसी क्षेत्र में जब तुम उत्तर पश्चिम सुलेमान और किरदार के पहाड़ियाँ पता लगाओ, जैसे पहाड़ियों के बारे में कहा गया, चर्चा करी गई, तो इसी क्षेत्र में कुछ स्थान हैं जहां लगभग आठ हजार वर्ष पूर्व स्त्री पुरुषों ने सबसे पहले गेहूं, जौ जैसी क्या की फसलों को उपजाना आरंभ किया। मतलब सबसे पहले जो अगर हम बात करें कि कौन सी क्रॉप के उपज हमको मिली, तो गेहूं और जौ के बारे में हम ये कह सकते हैं कि सबसे पहले खेती की गई होगी, ठीक है। उसके बाद आगे आपका है, ठीक है, अब फसल को उपजाना आरंभ किया। उन्होंने भेड़, बकरी और गाय, बैल जैसे पशुओं को मतलब पालतू जानवर बना। अगर पालतू जानवर की यहाँ पे बात कर लें तो भेड़, बकरी और गाय, बैल जैसे आपके जो है पालतू पशुओं के भी बारे में यहाँ पे बताया गया है। जो ये लोग गांव में रहते थे। उत्तर पूर्व में गारी तथा मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियाँ का पता लगाओ, यहाँ पे पता लगाने के लिए कहा गया। तो ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र थे जहाँ कृषि का विकास हुआ, जहाँ सबसे पहले चावल उपजाया गया, ठीक है। जहाँ पे अगर यहाँ पे बात करें तो सबसे पहले चावल उपजाया गया, वे स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित थे। देखिए यहाँ पे मैप के बारे में मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ, तो मैप आप पूरा देख सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा कट जाएगा, कोई बात नहीं, फिर भी हम मैनेज कर लेंगे। हम आपको जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो थोड़ा बहुत बता देंगे। होता ये है जैसे कि यहाँ पे आप कुछ भी देख लेंगे, जो भी सारी चीज़ें आप सिंधु नदी जो बहुत चर्चा में है इसी के बारे में देख लेते हैं। सिंधु नदी हो गई यहाँ पे आपकी, और ये आपकी झेलम नदी है, यहीं पे आपकी टच में चिनाब है, रावी है। तो दोस्तों एक इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ा ही होगा आपने। सिंधु घाटी की सभ्यता जो थी यहाँ पे जो है इसका उदय हुआ, ठीक है। सिंधु घाटी की सभ्यता काफ़ी चर्चा में रही दोस्तों। तो जो भी सारी चीज़ें थी पहले के हिसाब से, ये आपका हिमालय पर्वत है, ठीक है। यहाँ पे यमुना नदी ये आपकी है और ये आपकी गंगा नदी यहाँ से निकलती है। फिर विंध्य पहाड़ियाँ ये आपको दिखाई गई हैं और ये आपकी यहाँ पे जो है सोन नदी है, ठीक है। तो ये जो आपके थे, ये यहाँ पे मानचित्र दिया गया है उपमहाद्वीप का, जो आपका प्राकृतिक मानचित्र है पहले का, ठीक है, वो यहाँ पे शो किया गया है ncert बुक्स में आपके। तो हमारे अतीत आपका टॉपिक भी चल रहा है, तो यहीं पे और देख लेते हैं।
यहाँ पे आपका बताया भी गया है कि सहायक नदियाँ उन्हें कहते हैं, ठीक है, जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं। मतलब ये है जैसे कोई नदी है तो हमारे आसपास क्षेत्र में एक छोटी नदी है और वो किसी बड़ी नदी में मिल जाती है, ठीक है, बड़ी नदी में मिल जाएगी तो वो ये क्या हो जाएगी, उसकी सहायक नदी हो जाएगी। लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर जो है फले फूलों फूलों गंगा व इसकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटीय इलाकों में नगरों का विकास जो है पच्चीस सौ ईस्वी पूर्व हुआ था, ठीक है, पच्चीस सौ ईसा वर्ष पूर्व हुआ था। तो गंगा तथा इसकी सहायक नदी सोन का पता लगाओ। यहाँ पे गंगा जैसे कि आप मानचित्र में दे, देखे थे तो उसमें देख सकते हो। फिर गंगा के दक्षिण में यहाँ पे दिया है आसपास के क्षेत्र प्राचीन काल में मगध वर्तमान बिहार में जो ये जो आसपास का जो गंगा का किनारे का जो क्षेत्र था, ठीक है दोस्तों, ये जो है इसको किस नाम से जानते थे, तो मगध के नाम से जानते थे। वर्तमान में ये जो क्षेत्र है ये बिहार के नाम से जो है प्रसिद्ध है। उसके शासक बहुत शक्तिशाली थे, जो उस टाइम के वहाँ के लोग जो वहाँ के शासक थे बहुत शक्तिशाली थे और उन्होंने एक विशाल राज्य जो है स्थापित किया था। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई थी। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना हुई थी दोस्तों। फिर लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्री की, कभी-कभी हिमालय जैसे जैसे पर्वतों, पहाड़ियों और रेगिस्तान नदियों तथा समुद्री के कारण यात्रा जोखिम भरी जो है होती थी। फिर भी जो है लोग क्या करते थे उस टाइम, लोग जो है प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान जाया करते थे। कभी-कभी कुछ जो है सेनाएँ दूसरे क्षेत्रों में विजय के मतलब किसी पे आक्रमण कर दिया या जो है उस क्षेत्र को जीतने के चक्कर में वहाँ पे जाया करते थे, ठीक है। और कभी-कभी ऐसा होता था, कभी जहाज़ों में अपने साथ मूल्यवान वस्तुएँ लेकर जो है या व्यापार जैसे करने के लिए भी कह सकते हो एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए जाते थे, ठीक है। और ऐसा भी कह सकते हो कि व्यापार के पर्पज़ से हो गया और धार्मिक गुरु लोगों की शिक्षा और सलाह देते हुए एक गांव से दूसरे गांव तथा एक कस्बे से दूसरे कस्बे जाया करते थे। बहुत लोग ऐसे थे कि मतलब जो एक घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे या जिनको कह दीजिए कि जो रोचक स्थानों को खोजने की चाह में उत्सुकतावश भी क्या करते थे, यात्रा किया करते थे, ठीक है, उत्सुकतावश भी यात्रा जो है किया करते थे। फिर क्या हुआ कि पहाड़ियाँ, पर्वत और समुद्र इस उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमा का निर्माण करते थे। जो पहाड़ियाँ पर्वत थी दोस्तों वो क्या करती थी, यहाँ उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमाओं का निर्माण करती थी। हालांकि लोगों के लिए इन सीमाओं को पार करना आसान नहीं था। जिन्होंने ऐसा चाहा वे ऐसा कर सके, वे पर्वतों की ऊंचाई को छू सकें तथा गहरे समुद्रों को पार कर सकें, ठीक है, पार कर सकें। उस महाद्वीप के बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं बस गए, ठीक है। कुछ लोग यहाँ से जो बाहर से लोग आए थे और यहीं आकर के क्या कर गए, बस गए, ठीक है। लोगों की इस आवागमन में हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध किया। जो ये आवागमन इनका था, इसको जो है इन्होंने आ, क्या किया, समृद्ध किया, ठीक है। और वर्षों से लोग पत्थर को तराशने, संगीत रचने और यहाँ तक कि भोजन बनाने के तरीके के बारे में भी क्या करते थे, एक दूसरे को के विचारों को अपनाते रहते थे या दूसरे के विचारों पर आपस में बातचीत करते थे। अब यहीं पे दोस्तों जो इंडिया है, ठीक है, इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं, हमारे देश के बारे में हम चर्चा करते हैं। अपने देश के लिए प्रा, हम प्रायः इंडिया, ठीक है, प्रायः इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते रहे हैं। तो दोस्तों ये इंडिया और भारत का क्या सिस्टम था, कैसे इसको कहा जाने लगा, अभी हम देखते हैं यहाँ पे। देखिए इंडिया शब्द इंडस शब्द से निकला, ठीक है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता था। जो अभी सिंधु नदी की बात की थी वहीं से ये जो है सिंधु कहा जाता था। अ, अपने एटलस में ईरान और यूनान का पता लगाओ। यहाँ पे जो अभी आपका मैप दिखाया था इसमें जो है कहा गया है कि आप ईरान और यूनान का पता लगा सकते हैं। लगभग 2500 वर्ष पूर्व जो है उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों और यूनानियों, देखिए यहीं पे जो है गेम है, क्या हुआ यहाँ पे, ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिंदोस, जो सिंधु लोग थे उनको क्या कह के बुलाया, हिंदोस अथवा इंदोस, ठीक है, इंदोस। और इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को जो है, इस नदी जो सिंधु नदी के पूर्व में स्थित भूमि थी उसको क्या कह के बुलाया, इसको जो है इंडिया कहा गया, ठीक है, इंडिया, इंडिया कहा। भरत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम जो था, उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। जी देखिए उत्तर पश्चिम में रहने वाले कुछ लोग थे, उनके एक समूह को क्या कहा जाता था, उनके समूह को जो है भरत नाम का प्रयोग किया गया, ठीक है। इस समूह का उल्लेख संस्कृत की आरंभिक जो लगभग 3500 वर्ष पुरानी जो कृति है, कौन सी कृति है आपकी, ऋग्वेद जो है, ऋग्वेद में भी इसका जो आपका जो आरंभिक शब्द है इसके बारे में बताया गया है। बाद में इसका प्रयोग अपने देश के लिए होने लगा, मतलब बाद में जो इसका प्रयोग था फिर ये जो है अपने देश के लिए होने लगा। तो दोस्तों एक शॉर्ट वीडियो ही आज मैं डिस्कस करना चाह रहा था, ठीक है। फर्स्ट पार्ट में आधा टॉपिक मैंने दे दिया है, इसकी ही टॉप के लिए मैं सेकंड पार्ट भी बनाऊंगा। सेकंड पार्ट में आपका आगे ncert based जो आपका ये टॉपिक बचा हुआ है इसको मैं इसके बारे में डिस्कशन करूंगा। उसके अलावा मैं आज देख रहा हूं कि आपका कितना सपोर्ट रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा आप कितना जो है आप आज भी मैं हमारे साथ में हैं। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिएगा, लाइक करिएगा और चैनल को जो है ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे जल्दी ही एक नई वीडियो के साथ। तब तक दोस्तों नमस्कार।